Hello friends, welcome to my channel Maths withsakshi. So friends, आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं हमारी एक्सरसाइज 6.9। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा y is equals to under root one plus exponential x upon one minus exponential x। तो हमें dy by d x की ये वाली वैल्यू प्रूव करनी है। सो, चलिए कर देते हैं Differentiation. सो डिवाइड वाले फॉर्मूले से होएगा, नीचे वाले का स्क्वायर अंडर रूट हट जाएगा, नीचे वाला एज इट इज ऊपर वाले का Differentiation यानी under root one plus exponential x का। सो हो जाएगा one by two under root one plus exponential x and exponential x का हो जाएगा एक्सपोनेंशियल एक्स माइनस ऊपर वाला एज इट इज यानी under root one plus exponential x as it is, नीचे वाले का Differentiation यानी under root one minus exponential x का ये हो जाएगा one by two under root one minus exponential x, exponential x minus के एक्सपोनेंशियल एक्स का होगा माइनस के एक्सपोनेंशियल एक्स और माइनस माइनस हो गए हैं प्लस। सो ये हो जाएगा मेरे पास exponential x under root one minus exponential x upon में two under root one plus exponential x plus exponential x under root one plus exponential x upon में two under root one minus exponential x. ऊपर हम एलसीएम ले लेते हैं तो एलसीएम आएगा two under root one plus exponential x and one minus exponential x. So simplify वगैरह करेंगे तो मेरे पास बचेगा ये, यहाँ पर exponential two x exponential two x cancel, ये हो गए टू एक्सपोनेंशियल एक्स, टू से टू कैंसिल और ये आ गया मेरा फाइनल आंसर और यही मेरे को प्रूव करना था। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। ये मेरे पास है यदि एफ एक्स है साइन लॉग एक्स और वाई मेरे को दिया गया है ये, तो मुझे ये बात प्रूव करनी है कि d y by d x की वैल्यू ये होगी। सो देखिए वाई मुझे क्या दिया गया है, f two x plus three three minus two x यानी एफ एक्स और एफ एक्स की वैल्यू है ये, यानी कि एफ एक्स में जहाँ जहाँ पर एक्स आ रहा है उसके प्लेस पर मुझे ये वैल्यू रखनी पड़ेगी। सो ये हो जाएगा sine log two x plus three three minus two x. Differentiate कर देते हैं तो साइन का होएगा पहले तो कोस एक्स, अब लॉग का करेंगे तो वन अपॉन एक्स, अब इन दोनों का होएगा तो कैसे करेंगे डिवाइड वाले फॉर्मूले से, नीचे वाले का स्क्वायर नीचे वाला एज इट इज़ ऊपर वाले का Differentiation माइनस ऊपर वाला एज इट इज़ नीचे वाले का Differentiation. जो चीज़ कट हो रही है उसको काट देते हैं, जैसे यहाँ पर एक पावर कट हो जा रही है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो जाएगा टू थ्री जा सिक्स एंड टू टू जा माइनस के फोर एक्स, यहाँ पर हो जाएगा four x plus six, four x से फोर एक्स कैंसिल, से हो जाएगा मेरे पास सिक्स एंड सिक्स हो गए हैं ट्वेल्व और नीचे हो गया two x plus three into three minus two x.
इन दोनों को सोल्व करेंगे, देखिए मेरे पास बन रहा है a plus b and a minus b, तो इसका हो जाएगा a square minus b square, और यही बात हमें प्रूव करनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फर्स्ट पार्ट। यह हमें दिया गया है y is equals to tan inverse a cos x minus के b sin x upon में a sin x plus के b cos x। इसमें हम क्या करेंगे, हम पूरे के पूरे टर्म को किससे डिवाइड कर देंगे, b cos x से। सो जब हम b cos x से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर देखिए cos x से cos x cancel और मेरे पास बच गया है a अपॉन b। यहाँ पर साइन अपॉन cos क्या हो गया टेन और b से b कैंसिल। यहाँ पर a upon b tan x और b cos x से b cos x cancel होकर मेरे पास बच गया है वन। सो यहाँ पर देखिए हम एक फॉर्मूला जानते हैं कि tan inverse x minus y upon one plus x y क्या होता है, tan inverse x minus tan inverse y। तो देखिए यहाँ पर सेम बन रहा है tan inverse x minus y upon one plus x y. यहाँ पर x क्या है मेरा a upon b and y क्या है मेरे पास tan x। सो ये हो जाएगा tan inverse x minus tan inverse y। तो यहाँ पर देखिए tan इनवर्स से tan कैंसिल आउट हो गया, मेरे पास बच जाएगा tan inverse a upon b minus x। और अब इसका कर देते हैं Differentiation. सो y का तो हो गया d y by d x, tan inverse a upon b, इसके पास x नहीं है तो इसका हो जाएगा ज़ीरो और x का हो जाएगा माइनस के वन। सो हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा माइनस के वन। देखते हैं सेकंड पार्ट में क्या दिया है हमें। हमें दिया गया है tan inverse two plus tan x upon two minus tan x. So चलिए कर देते हैं इसका Differentiation और ये होगा मेरा, देखिए पहले tan इनवर्स एक्स का होगा यानी one upon one plus x का स्क्वायर। अब किसका होगा, अंदर वाले का यानी इसका, और इसका होगा हमारा डिवाइड वाले फॉर्मूले से। सो ये जाएगा नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाला एज इट इज़, ऊपर वाले का Differentiation माइनस ऊपर वाला एज इट इज़ और नीचे वाले का हो गया है Differentiation. जो चीज़ कट रही है हम कैंसिल आउट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर अगर हम एलसीएम ले लें तो मेरे पास क्या आएगा टू माइनस टेन एक्स का whole square plus two plus tan x का होल स्क्वायर, और जो अपॉन में टू माइनस टेन एक्स के होल स्क्वायर है मेरे ऊपर चले जाएंगे। यहाँ पर सेक स्क्वायर एक्स कॉमन ले लेते हैं, अंदर बचेगा two minus tan x plus two plus tan x और नीचे बच गए टू माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर। इससे ये मेरा कैंसिल हो गया और ऊपर बच गया है टेन एक्स से टेन एक्स कैंसिल होकर ऊपर बच गए हैं फोर सेक स्क्वायर एक्स। इसको खोल देते हैं, देखिए होल स्क्वायर खोल दें तो four plus tan square x minus के टू टू या फोर टेन एक्स प्लस के four tan square x plus के फोर टेन एक्स। यहाँ पर फोर टेन एक्स से फोर टेन एक्स कैंसिल हो गए तो मेरे पास बच गए हैं four sec square x eight plus two tan square x. So ये हो गए हैं, देखिए ऊपर से टू कॉमन ले लेते हैं और नीचे से, तो ये आ जाएंगे two sec square x upon में four plus tan square x.
देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। ये मुझे दिया गया है कि sine y is equals to x cos A plus y, तब हमें दिखाना है d y by d x की वैल्यू ये होगी। सो चलिए Differentiation कर देते हैं। सो साइन वाई का तो कोस वाई और वाई का हो जाता है d y by d x. इसका हमारा फर्स्ट सेकंड से होगा, first as it is, second का differentiation plus second as it is first का Differentiation. अब क्या करेंगे, देखिए हम d y by d x एक साथ इकट्ठे कर लेते हैं। सो हमने इधर साइड ले आए हैं और d y by d x को हमने क्या कर लिया, कॉमन ले लिया है। सो जाएगा cos y plus x sine A plus y और इक्वल्स टू में कोस ए प्लस वाई। यहाँ से d y by d x की वैल्यू निकाल लेते हैं। ये हमारा मल्टीप्लाई में तो हमारा किस में चला गया है, डिवाइड में। सो ये आ गया मेरे पास cos A plus y cos y plus x sine A plus y. अब देखिए यहाँ पर मेरे पास क्या आया है, d y by d x cos A plus y cos y plus, यहाँ पर देखिए जो मेरा ये एक्स है इसकी हम वैल्यू रख देते हैं तो वो मिलेगी मुझे यहाँ से, यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, sine y upon x cos A plus y. यहाँ पर पुट कर देते हैं, सो हो जाएगा sine y upon cos A plus y. तो साइन अपॉन कोस मेरे क्या हो जाएंगे, देखिए यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, कोस ए प्लस वाई की मल्टीप्लाई एलसीएम ले लेते हैं। सो ये हो जाएगा cos square A plus y cos A plus y cos y plus sine A plus y sine y. So ये हो गया cos square A plus y और ये मेरा फॉर्मूला बन रहा है cos A cos B plus sine A sine B, यानी कोस ए माइनस बी का। सो ये हो जाएगा A plus y minus y, y से वाई कैंसिल और मेरे पास बच गए हैं, और ये बच गए हैं cos square A plus y upon cos A. आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ जो मुझे दिया गया है, find the derivative of tan inverse under root one plus x square minus one upon x with respect to tan inverse two x under root one minus y x square upon one minus two x square at x is equals to zero पर। मीन्स हमें इसका Differentiation करना है इसके respect at x is equals to zero पर। तो हम क्या करेंगे, पहले वाले को यू मान लेंगे। तो जब हम इसको you consider करेंगे तो यहाँ पर हम रख सकते हैं, देखिए यहाँ पर प्लस है ना, तो प्लस होने पर हम क्या रखते हैं, तो टेन थीटा पुट करते हैं, कोट थीटा। सो हमने यहाँ पर पुट कर दिया है कोट थीटा। सो जाएगा under root one plus tan square theta minus one upon tan theta. ये हो गए मेरे tan inverse one plus tan square theta को लिख दिया हमने sec theta minus one upon tan theta. Sec theta को लिख सकते हैं वन अपॉन कोस थीटा और टेन थीटा को लिख सकते हैं sine theta upon cos theta.
सो ये हो गए मेरे पास one minus cos theta upon sine theta. अब देखिए वन माइनस कोस थीटा के प्लेस पर हम क्या लिख सकते हैं, one minus two sine square theta by two, और साइन थीटा के प्लेस पर क्या लिख सकते हैं, two sine theta by two and cos theta by two. One से वन कैंसिल, नेक्स्ट लाइन में टू से टू कैंसिल और साइन से साइन कैंसिल, तो मेरे पास बच जाएगा साइन अपॉन कोस, जिसको हम लिख सकते हैं टेन। सो टेन इनवर्स से टेन गया, मेरे पास बच गया है theta by two. So u की वैल्यू आ गई है theta by two. So d u by d theta कितना आ जाएगा, वन बाय टू। देख लेते हैं वी। सो हमने इससे क्या कंसिडर कर लिया है, वी। इसमें देखिए यहाँ पर क्या है, माइनस, और माइनस होने पर हम क्या रखते हैं, तो साइन या कोस। सो यहाँ पर हमने रख दिया है साइन थीटा, सो हो जाएगा tan inverse two sine theta one minus sine square theta one minus two sine square theta. हम जानते हैं one minus sine square theta cos square theta, under root से बाहर आकर बच गया है कोस थीटा, और अपॉन में आ गया one minus two sine square theta. हमें पता है two sine theta cos theta किसका फॉर्मूला होता है, साइन टू थीटा का, और one minus two sine square theta formula होता है कोस टू थीटा का, और साइन अपॉन कोस मिलकर बन गए हैं टेन। सो वी आ गया है two theta, so d v by d theta आ गया है मेरे पास two. So d u by d v कितना आ जाएगा, d u by d theta into d theta by d v. तो दोनों की वैल्यू कितनी है, one by two, one by two, multiply होकर मेरा फाइनल आंसर कितना आ गया है, वन बाय फोर। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, जो हमें दिया गया है find the differential coefficient of f x, हमें ये दिया गया है और इसका मुझे डिफ्रेंशिएट करना है x under root x plus one के रेस्पेक्ट। हमने क्या करा है, हमने इतने टर्म को मान लिया है यू और इतने को कंसिडर कर लिया हमने v। So d f by d x आ जाएगा d u by d x plus d v by d x. So चलिए यू उठा लेते हैं पहले, तो यू है मेरे पास log बेस में x sine x square. So देखिए हमें पता होता है कि भाई log बेस में ए बी, तो इसकी वैल्यू होती है log b upon log a। जो हमारा बेस में होता है वो हमारा किस में चला जाता है, डिनोमिनेटर में। सेम काम यहाँ पर करेंगे तो log sin x square और x बेस में था तो ये हो गया log x। अब इसका कर देते हैं डिफ्रेंशिएशन, यानी d u by d x. So नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाला एज इट इज़, ऊपर वाले का डिफ्रेंशिएशन, माइनस ऊपर वाला एज इट इज़ और नीचे वाले का हो जाएगा differentiation. So d u by d x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पर हम कोस अपॉन साइन को क्या लिख सकते हैं, कोट, और ये हो गया मेरा माइनस के log sine x square upon x और अपॉन में आ गए हैं log x square.
अब उठा लेते हैं हम v। v है मेरे पास साइन एक्स स्क्वायर की पावर log x, तो दोनों तरफ का log ले लेते हैं क्योंकि ये मेरा कैसा फंक्शन है, x का फंक्शन x की पावर में, तो ये हो जाएगा log v, log x आगे आ जाएगा log sin x square. Differentiate कर देते हैं one upon v d v by d x, इसका फर्स्ट सेकंड से होगा, first as it is second का differentiation plus second as it is first का differentiation. यहाँ पर हम कोस अपॉन साइन को क्या लिख लेंगे, कोट एक्स स्क्वायर। सो अब कर देते हैं differentiation. सो मेरे पास d v by d x कितना आ जाएगा, v log x cot x square two x plus log sine x square. अब यहाँ पर v की वैल्यू पुट कर देते हैं। सो ये मेरा आ गया है d v by d x. So हमें पता था d f by d x कितना होता है, d u by d x plus d v by d x. ये मेरी पूरी वैल्यू आ गई है d f by d x की। अब हम मान लेते हैं let phi is equals to under root x plus one. इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रेस्पेक्ट तो ये आ जाएगा d phi by d x upon में one by two under root x plus one. अब डी एफ को डी फाई के रेस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, d f by d x into d x by d phi. So d f by d phi क्या आ जाएगा, जो मेरी d f by d x की वैल्यू आई है इसको डिफ्रेंश इसको डिवाइड कर देते हैं two root x plus one से। सो ये आ जाएगा मेरा फाइनल आंसर। ये होगा two root x plus one, one upon log x, two x cot x square minus के one upon x log base में x sine x square plus sine x square की power log x one upon x log sine x square plus two x log x cot x square. आइए देख लेते हैं हमारा last question, question number eight. ये जो मुझे दिया गया है, यदि y is equals to t square plus t cube है and x is equals to t minus t four है, तब हमें फाइंड आउट करना है d two y by d x square. So सबसे पहले y को कर देते हैं t के रेस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट और x को भी कर देते हैं t के रेस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट। सो जाएगा two t plus three t square and one minus four t cube. इन दोनों को डिवाइड करने से मेरे पास क्या आ जाएगा, d v by d x. और हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए d two y by d x square. तो इसको हमें फिर से क्या करना पड़ेगा, differentiate. So d two y by d x square ये होगा मेरे डिवाइड वाले फॉर्मूले से, नीचे वाले का स्क्वायर नीचे वाला एज इट इज, ऊपर वाले का differentiation माइनस ऊपर वाला एज इट इज नीचे वाले का differentiation, और फिर टी का भी होगा, टी का क्या होगा, d t by d x.
पूरे में से d t by d x common ले लेते हैं और d t by d x की वैल्यू रख देते हैं one upon one minus four t cube. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो मेरे पास आ जाएगा two plus six t plus sixteen t square plus twelve t four और अपॉन में आ जाएंगे one minus four t cube की पावर क्यूब। पूरे में से टू कॉमन ले लेते हैं तो ये हो जाएगा one plus three t plus eight t cube plus sixty four और अपॉन में आ जाएगा one minus four t cube की होल क्यूब। इसी के साथ हमारी कंप्लीट हो जाती है एक्सरसाइज 6.9 और यहीं पर ही हमारा चैप्टर भी फिनिश हो जाता है Differentiation. सो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें।